गाईज बात अगर जनरल फिटनेस की हो, डेली लाइफस्टायल या फिर अगर आपको या अथलीट हो, स्पोर्ट्स खेलते हो, या फिर अगर आपको अपनी फ्रेंड्स को या फिर गल्फ्रेंड को इंप्रेस करना है, तो गाईज 6-Pack अप्स वो एक ऐसी चीज हैं जो कि इस वीडियो बना रहा हूं, इस वीडियो में आपको करके अब दिखाऊंगा, एक ऐसा आप्स का वर्काउट जो कि आप 15 मिन में कर सकते हो, और गाईज विदिन वन मन्त आपको इससे रिजल्स देखने को मिल जाएंगे, शर्त वही है, मैं वर्काउट करने के बाद कुछ बहुत ज़्यादा important tips दूँगा, उन्हें आपको ध्यान में रखना है, उन्हें follow करोगे, पूरा वर्काउट जैसे मैं बताऊँगा, वैसे करोगे, तो guys, 110% आपको result मिलेगा, even मैं यहाँ तक बोलूँगा, अगर आपका body fat percentage बहुत ज़्यादा नहीं है, ज़्यादा मोट करने के लिए उस वीडियो को like कर दो, bell icon को दबातो, ताकि जब दी नहीं कोई वीडियो डालूँ, सबसे पहले वीडियो गाईज, आपके पास आए, तो without wasting any time guys, मैं workout को शुरू करता हूँ सुकाइज बात कर लेते हैं, कौन कौन से exercise आपको करनी है, कैसे कैसे करनी है, 5 exercise में total करूँगा, 30-30 second के लिए, I mean आप 30 second के लिए करना, मैं यहाँ पे आपको basically reps में करके दिखा दूँगा, मगर आपको हर exercise 30 second के लिए करनी है, और उसके बाद दूसरी exercise करनी है 30 second बिना रु यहाँ, 30-30 second, मतलब 2 minute 30 seconds, total आपको लगेगा, एक set मारने में, उसके बाद आपको 2 minute का rest लेना है, फिर आपको उस set को दुबार रिपीट करना है, 5 exercise, हर exercise 30 second, फिर दूसरी exercise 30 second, लगातार एक के बाद एक के बाद एक, 5 exercise हो गई, दो मिनिट का rest लेना है, फिर दुबार रिप king sets, तो आपको at least 3 set मारने है, और हो सके तो, 4 sets भी मार लेना, फिलाल मैं आपको वो 5 exercise करके दिखाता हूँ, कौन-कौन सी करनी है, पहले exercise गाई, यह मेरी favorite है, और मेरे पे यह बहुत ज़्यादा सूट करती है, क्योंकि यह सिर्फ, आप्स को नहीं, oblique को भी help करती है, बिल् और आपको अपनी right elbow से left knee को touch करना है, और अपनी left elbow से right knee को touch करना है, आपको 30 seconds लागाता है, रैसे करना है, मैं आपको फिराल इसके 30 reps करके दिखाता हूँ, आपको एक अंदाजा हो जाएगा, हाथ पीछे, यह थी गाइस, पहले exercise, उसके बाद जो दूसरे exercise मैं करनी है, अब मैं वो करके दिखाता हूँ, सबके नाम मुझे याद नियाए guys exactly, क्योंकि यह अपसी अगर आप exercise जुन्डोंगे, आपको around 30 plus exercises मिल जाएंगे, और सबकी अलग अलग नाम है, तो यह वो पांच exercise है, जो इनिशली जब मैंने आपस बिल्ड करना start करा था, तो मैंने यह five choose करी थी, क्योंकि यह मेरे को लगा सुछाद effective होंगे, और निकली भी, और मेरे बहुत अच्छे सूट, अच्छे से सूट करती है exercise, मैंने भी same workout करा था, जो आपको करके बता रहा है, और इसको भी आपको 30 seconds लगातार करना है, मैं आपको इसके 30 reps करके दिखाते हों, ताकि आपको यह गंदाज़ा हो जाए, अच्छे स्थाद टार करके लगाद आपको, आ बांड़ें चाला होंचे से साइड़ा हों, ताकि जापको भी, ताकि नहाँ होंगे, ताकि आपको यह जाए, जाए प्याँ जाव्स, अच्छे सर्दोचे से अज़िंग को फोंगे, दोगम उखको यहाँ होंगे, तर भी तो डिसे दूसे नचाइब आगए तरफ हाथ को पीछे रखना है तर जैसे वह कमफटेबल आगे बेसिकला को यूं लेटना है मैं इसमा अपने पीछे रख लेता हूं यूजरी कि उसके बाद आपको अपने लेक्स को इसे पीछे लाना है one two three four five six seven eight nine ten यह यह वी काई आपको लगातार 30 सेकंड करनी है मैंने इसके 10 रप करके दिखा दे क्योंकि आपको स्लो स्लो करना है यह तेज नहीं करना जितना स्लो करोगे उतनी ज्यादा कि एफेक्टिव होगी तो यह 30 सेकंड में आप इसके पंदरा रेप्स तक निकाल लोगे बागे बढ़ते हैं नेक्स एक्स की तरफ पिर साथ आपको उसी पोजिशन में आना है जिसमें आप सेकंड एक्सराइज में थे इस बार आपको एक तरह से रनिंग करते हैं मगर आपको आगे नहीं बढ़ना मतलब करके दिखाता हूं ऐसे करना है कि यह करना गाइज आपको लगा था 30 सिकंड फिलाल मैं इसके 30 एक्साइज आपको करके दिखाता हूं थोड़ी यह थी करें सौथ एक्साइज अब रते हैं लास्ट और फिफ्ट एक्साइज की तरफ को अभर काउट को भायाइज भाहर हो पार्क में अच्छा लगता है इस्वसेट होता है उतना में पील होता अच्छए है वरकाउट अच्छे से और पेलोता जाधा आप घर भी कर सकते हूं मैं को आप कमश्टिबल लगे अप वहां कर सकते हो इसको नेक्स साइज में अगाई अगें जैसे अगर हाथ पीछे है में एको लगता है तो हाथ पीछे नहीं तो आप स्टेट भी लेट सकते हैं कि इस बार आपको अपने पैरो से साइक्लिंग करने है one two three four five six thirty seconds मैं आपको इसके बीस रप्स करके दिखा देता हूँ तो यह हुआ गाइस एक सेट ऐसे आपको एक सेट करने के बाद दो मिनिट रेस्ट लेना दूसरा सेट करना है और तीसरा सेट करना मिनिमम तीन सेट जरूर करना गाइस पॉर माक्सिमम मसल ग्रोथ हो सके तो चार सेट भी मगर ओरलोड भी मत करना अब इस बात कर लेते हैं कुछ important चीज़े जो आपको ध्यान में रखने हैं जब आपके वर्काउट कर रहे हो तो गाई सबसे पहले बात कर लेते हैं आपको वर्काउट कैसे कैसे करना है कितने दिन करना है आपको अब लगे अगर आपको हफते में बीच में एक दिन रेज़े लेना है तो आप ले सकते हो नहीं तो आप एक साथ दो रेज़े ले सकते हो रेज़े तो आपको लेने हैं अगर आप बिगेनर हो इवन इंटर्मीडियट भी हो बहुत प्रोफेशनल्स होते हैं वो जो की डेल पहले तो हो गया यह चीज़ का इस दूसरी चीज़ जब आप आप्स का वरकाउट अगर आपने पहले का भी नहीं करा या आपने कभी वरकाउट भी कर आपको एक चीज़ पता होगी जब भी आप करते हो उस पर्टिकुलर पार्ट को ट्रें करते हो बॉड़ी में किसी भी करने करें आपने आप स्टेंग करना आप शुरू करा आप को ट्रेंगर तो एकली साथ दिन दस दिन आपके आप में दर्थ रहेगा उसे आपको जहलना ही पड़ेगा तो नेक्स चीज़ आप करो जिसमें लाइक बहुत अच्छा रिजल्ट मिलने वाला है उसमें दर्थ भ बसे आपके याप फ़र नहीं पड़ता फोर्टो लो आपको हर दस दिन में प्रोग्रेस चेक करनी है और इस पर भी नेक्स पोई उपर चीज़ के बारे में बात करने काईज वह यह है कि जब भी हम कोई चीज करते हैं स्पेशली जब वर्काउट की बात हो गई और उसमें फैट लॉस करना है या वेट गेन करना है मसल गेन करना कुछ भी करना है उसमें टाइम लगता है अगर आप एक हफता वर्काउट करोगे तो फिर सीधा लाइक एक हफते के बाद एकस्पेक्ट कर सकते हैं अगर एक हफता वर्काउट करोगे आपने आपस को ट्रेन कर रहा है आईने में देख रहे हो आप दिखरा कोई फरकी नहीं है तो यह करना बेगार है ऐसा नहीं होता है हर चीज में टाइम लगता है तस दिन पंदरा दिन के बाद तो बैसिकली स्टार्ट होता है कि हाँ आप कुछ हो रहा है और उसके बाद द्री द्री प्रोग्रेस होती है जब मैंने आपस को बिल्ट करना स्टार्ट करा था मुझे टोटल वन एंड़ाफ मन्स लगे थे मेरे आपस क्लीर छे आपस निकलने में जिसका पोस्ट आपको आज भी फेस्टूप पे मिल परज़ाइगा 2014 का 6 साल पुराना वो पोस्ट है जब मैंने आपस बनाये थे डिए मुझे लगाता जैसे मैंने स्टार्टिंग में कहाँ डिपेंड करता है बॉड़ी तू बॉड़ी परसेंटेज ज्यादा है ज्यादा लग सकता है कम है तो एक महीने में भी हो सकता है ठीक आपको दिखने लग जाएगा हां कुछ हो रहा है उसके बाद कुछ अपने आप मोटिवेशन मिल जाएगा जब आपको खुद देखने को मिलेगा कि हाँ अपने आप उसको देखके मोटिवेशन आएगा आगे फिर आप खुद ही कर लोगे मगर एक महीना कंसिस्टेंट ज आपने फैट बन करा अब आप फैटी खा रहे हो तो क्या फरक पड़ेगा यहां से निकाला वहां से अंदर ले लिया तो आपको डाइट में थोड़ा सा आइस देखना पड़ेगा अपने फैट जो भी आप खाते हो अमीन डेली फूद्स में आप जो घी वागरा आड़ कर लेना प्रोटीन आप ले सकते disto अच्छा ही होता आपको बिल्द करेगा मसल बिल्द करने में आपका चित्तावी वेटक्व ग्राम प्रोटी ले सकते हो अगर Hz जाएको क्रोग देना गाइसथ जहांव्लोस करлекतो औरा फैव थाइन पोट ने Um.5 कर हो एक मैं इलाईगा 90 ग यह थी गाईज वो बेसिक टिप्स जो मैं आपको वर्काउट के बाद देना चाहता था इन्हें जरूर ध्यान में रखना गाईज जो आप एक महीना के वर्काउट कर रहे हो अगर यह वीडियो पसंद आओ गाईज तो लाइक कर देना सब्सक्राइब कर देना अगली बार फिर मिलेंगे गाईज एक नेक्स वीडियो में तब तक के लिए नमस्ते